तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमको डो बनानी होगी। आज मैं ये इस रेसिपी को थोड़ा सा हेल्दी वर्जन दे रही हूँ। तो आज मैं इसको जो है मैदे से नहीं, आटे से बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे दो कप के करीब मैं गेहूँ का आटा ले रही हूँ एक बाउल में। इसके अंदर डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच के करीब नमक, एक छोटा चम्मच के करीब ही चीनी मैं डाल रही हूँ इसके अंदर। इसके बाद इसके अंदर हम ऑयल डालेंगे। तो यहाँ मैं नॉर्मल कुकिंग ऑयल है वो डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब। इसके बाद इसके अंदर मैं बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ, ये देखिए। तो एक छोटा चम्मच के करीब मैं इसके अंदर बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। इसके बाद इसके अंदर मैं बेकिंग सोडा भी डाल रही हूँ, ये देखिए। तो आधा छोटा चम्मच के करीब मैं इसके अंदर बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। इसके बाद वन फोर्थ कप के करीब इसके अंदर मैं दही डाल रही हूँ। याद रखिए, ज़्यादा खट्टा वाला दही हमें इसमें नहीं यूज़ करना है, मैंने फ्रेश दही का ही यूज़ किया है। ये सारी चीज़ों को हम एक बार अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैंने रूम टेम्परेचर पे पानी लिया है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका सेमी सॉफ्ट सा डो बनाना है हमें। याद रखिए, डो ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। रोटी से थोड़ा सा सॉफ्ट आपको डो बनाना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालिएगा, एक साथ ज़्यादा पानी मत डालिएगा। तो ये देखिए, जैसे आप मैदे से डो लगाते हो ना, वैसे ही डो लगाना है, लेकिन मैदे का जो डो है वो बहुत ज़्यादा अनहेल्दी होता है। आप खा तो लेते हो मैदा, लेकिन वो जो है बाद में बहुत तकलीफ़ देता है। काफ़ी सारे बच्चे बहुत ज़्यादा मैदा खाने लग गए हैं आजकल। तो मैंने इसलिए इस डो को जो है गेहूं के आटे से बनाया है। थोड़ा सा ऑयल लगा के इसको आधा घंटा साइड में रख देंगे हम अच्छे तरीके से फर्मेंट होने के लिए। तक हम इसका मसाला बना लेते हैं स्टफिंग का। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, इसके अंदर दो छोटे चम्मच के करीब ऑयल गरम कर लिया है। इसके अंदर थोड़ा सा मैं अदरक डाल रही हूँ, आधा छोटा चम्मच के करीब। ये कद्दूकस किया हुआ अदरक है। इसके बाद मैं इसके अंदर बहुत सारी वेजिटेबल्स डाल रही हूँ। तो यहाँ पे छोटे-छोटे टुकड़ों में कटी हुई गाजर मैं डाल रही हूँ। इसके बाद शिमला मिर्च भी ली है मैंने इसके अंदर। आप वेजिटेबल्स अपने चॉइस के हिसाब से बहुत सारी ले सकते हो और अलग-अलग तरीके की भी ले सकते हो। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी जो है पत्ता गोभी भी ले ली है, एक कटोरी के करीब। सारी चीज़ों को मैंने बारीक बारीक काटा है। थोड़े से मटर भी मैंने ले लिए हैं इसके अंदर। तो एक बड़े साइज़ का प्याज मैंने बारीक काट के डाला है इसमें। थोड़ी सी हरी मिर्ची भी ली है। हरी मिर्ची मैं इसमें थोड़ी सी ज़्यादा डाल रही हूँ ताकि चटपटा बने ये। अब ये सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। मीडियम आंच पे मैं इसको सेक लूँगी अच्छे तरीके से, ज़्यादा नहीं सेकना है। अब यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी अलग सी चीज़ ली है। यहाँ पे मैंने एक फ़्रेश आलू जो है उसको छील के और उसको बिल्कुल बारीक बारीक कद्दूकस कर लिया है। यहाँ पे ध्यान रखिए मैंने जो है आलू को बॉईल नहीं किया था, फ्रेश आलू को ही मैंने कद्दूकस किया है, वो इसके अंदर डाल दिया है। अब इसके बाद इसका जो टेस्ट है आज मैं थोड़ा सा अलग दे रही हूँ। आप चाहो तो इसके अंदर गरम मसाला या फिर चाइनीज़ स्पाइसेस डाल के इसको अलग-अलग टेस्ट दे सकते हो। मैं आज यहाँ पे शेजवान चटनी डाल रही हूँ इसके अंदर। ये मेरे घर में बच्चों को आजकल बहुत पसंद आ रही है। तो दो से तीन बड़े चम्मच के करीब शेजवान चटनी मैंने इसके अंदर डाली है।
आपको अगर घर में शेजवान चटनी कैसे बनाएं ये सीखना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर बनाऊंगी वो वीडियो भी आपके लिए। इसके बाद इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। शेजवान चटनी डालने के कारण इसके अंदर और कोई स्पाइस हमें डालने की ज़रूरत नहीं है, उसी से इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आ जाएगा। तो ये बहुत ही इजी रेसिपी है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। अब देखिए इसको बिल्कुल धीमी आंच करके ढक के मैं सिर्फ दो मिनट के लिए पकाऊंगी। ये देखिए सिर्फ दो मिनट ही मैंने पकाया है, ज़्यादा देर नहीं पकाना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी चीज़ ली है, ये पिज़्ज़ा चीज़ है और ये चीज़ भी इसके अंदर डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, बच्चों को पसंद आती है इसलिए मैंने डाला है। गैस को मैंने बंद कर दिया है और इसके बाद हरा धनिया डाल देंगे इसके अंदर। और आप देख सकते हो ये देखिए ये जो चीज़ है ये पिघल गई है एकदम से गरम मसाले में डालने में और ये देखिए इसके थ्रेड्स निकल रहे हैं। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। यहाँ पे देखिए हमारी डो ने भी अच्छे तरीके से रेस्ट ले लिया है। ये देखिए फूल गई है, अच्छे से फर्मेंट हो गई है। और इसके बाद इसकी जो है हम छोटी-छोटी लोइयाँ निकाल लेंगे। आज ये जो रेसिपी है ये मैं बिल्कुल ही नए तरीके से डिज़ाइन से बताने वाली हूँ आपको। वैसे आप चाहो तो इसको नॉर्मल भी बना सकते हो। यहाँ पे देखिए इस तरीके की जो छानी होती है ये अक्सर हम तलने में यूज़ करते हैं, मैं इसी से इसके डिज़ाइन देने वाली हूँ। तो ये जो है स्टफिंग हम इसके ऊपर लगाएंगे, तो लगाने से पहले इस पर थोड़ा सा मैं ऑयल लगा दूंगी ताकि ये चिपके ना। तो ये जो डो है इसको अच्छे से राउंड करके हम इसके ऊपर फैला देंगे। देखिए जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ इस तरीके से आपको हल्का हल्का पुश करके फैला लेना होगा। ये देखिए इस तरीके से। इसके बाद ये जो स्टफिंग है ये अच्छे से ठंडी हो जाए और फिर आप इसके अंदर डालिएगा। गरम स्टफिंग मत स्टफ़ कीजिएगा। और फिर थोड़ा-थोड़ा साइड से उठाते जाएंगे और इसको सील करते जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। और सॉफ्ट है क्योंकि डो हमारी तो आपस में चिपक जाएगी, कोई भी दिक्कत नहीं होएगी। ये देखिए इस तरीके से ये आप बिल्कुल अच्छे तरीके से सील कर लीजिए पिंच करके। और इसके बाद इसको बस हाथ रखिए और उल्टा लीजिए और ये आपका बहुत ही सुंदर फ्लावर के डिज़ाइन वाला आपका जो है पेटीज़ बन के तैयार है। आप इसको पेटीज़ बोल सकते हो, कचौरी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो, लेकिन ये बहुत ही सुंदर फ्लावर के डिज़ाइन का बनता है। तो मैं आज आपको दो तरीके से बता रही हूँ। यहाँ पे एक छोटी सी स्टील की प्लेट पे मैंने ऑयल लगा के और इसको इस तरीके से देखिए देसी अवन में हम बनाएंगे। इसमें मैंने बहुत बार आपको केक बनाना बताया है। मैंने नमक लगाया है नीचे और ऊपर स्टैंड रख दिया है और इसके अंदर मैं बेक करूँगी कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे। और यहाँ पे देखिए दूसरा मैं बना लेती हूँ। तो मैं अवन में भी बता रही हूँ, फ़र्क बस इतना होगा कि जो आपका देसी अवन है उसके अंदर कलर इतना अच्छा नहीं आएगा क्योंकि नीचे से हीटिंग आती है उसमें सिर्फ, और ऊपर से कोई ख़ास हीटिंग नहीं आती है, तो ऊपर का जो सरफेस है वो इतना अच्छा कलर का नहीं होगा।
अवन में क्या है, चारों तरफ अच्छे तरीके से जो है हीटिंग होती है, तो उसमें जो है कलर इसका बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये देखिए मैंने अंदर मसाला स्टफ़ कर लिया है। अब इसको जो है चारों तरफ से उठा उठा के इस तरीके से पिंच करेंगे और बंद कर देंगे। अगर आपका ये बंद नहीं हो रहा है, जैसे देखिए आप मेरा बंद नहीं हो रहा है, तो मैं अलग से थोड़ी सी डो लेके और ऊपर से लगा दूंगी, तो ये जो है बिल्कुल आसानी से बंद हो जाएगा। और don't worry, हम इसको बेक करने वाले हैं तो ये खुलने बिल्कुल भी नहीं वाला है। ये देखिए अच्छे से पिंच कर लीजिए, ये सॉफ्ट डो है। इसके बाद इसको उल्टा लेंगे हम, और क्योंकि हमने इसमें ऑयल लगाया है तो ये आसानी से छूट जाएगा और ये बहुत ही सुंदर सा फ्लावर का डिज़ाइन आ जाएगा। देख के लोगों को लगेगा कि ये बहुत ही मुश्किल से बनाया है, लेकिन आपने देखा ना बहुत ही इजीली बन के तैयार हो जाता है। एक और मैं आपको बना के दिखा देती हूँ। इजी प्रोसेस है, बिल्कुल भी कठिनाई नहीं होगी आपको। स्टफिंग बहुत ज़्यादा नहीं भरनी है इसमें, हल्की सी स्टफिंग भरिए और इसको पिंच कर दीजिए। मैंने दो छोटे चम्मच के करीब स्टफिंग भरी है, बहुत कम भी नहीं होती है, बहुत ज़्यादा भी नहीं होती है स्टफिंग। और ये देखिए पैक हो गया। इसके बाद आप इसको छुड़ा लीजिए। अगर आप ऑयल अच्छे से नहीं लगाओगे तो आपका जो है ये छूटने में दिक्कत करेगा। ये देखिए ऑयल अच्छे से लगाइए तो फिर आपका आसानी से छूट जाएगा। इस तरीके से मैंने सारे के सारे जो फ्लावर्स हैं वो बना लिए हैं और ये बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहे हैं। अब इनको हम जो है अवन में डाल देंगे और इनको मैं जो है 200 डिग्रीज़ पे कम से कम 20 मिनट के लिए बेक करूँगी। ये देखिए मैंने इसको रख दिया है और इसको जो है बेक होने में कम से कम 20 मिनट लगेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बेक हो गया है, इनका कलर बहुत ही अच्छा आ गया है। अगर आपके कलर नहीं आए अच्छा तो आप ऊपर से ऑयल भी लगा सकते हो। मैंने जो कढ़ाई वाले थे वो भी इसमें रख दिए, क्योंकि कढ़ाई वाले बेक तो हो गए थे लेकिन ऊपर कलर नहीं आया था, तो मैंने दोनों इसी में रख दिए हैं। Don't worry, कढ़ाई में भी बेक हो जाएंगे लेकिन उसमें कलर थोड़ा सा कम आएगा, तो इस बात का बस ध्यान रखिएगा। और ये आपके बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस, अभी आप मेरे को नहीं पता इसको क्या बोलना चाहिए, इसको स्टफ्ड पिज़्ज़ा भी बोल सकते हो आप, आप इसको स्टफ्ड जो है कचौरी भी बोल सकते हो, फ्लावर कचौरी भी बोल सकते हो, पता नहीं इसको बोलते क्या है, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी लग रही है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप क्या नाम रखना चाहते हो इसका और कैसी लगी ये रेसिपी, और ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ, अंदर चीज़ी मसाला है, बहुत ही टेस्टी है। मसाला भी बहुत इजी है, फ्लावर की डिज़ाइन भी बहुत ही इजी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ। और ये अनहेल्दी बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि गेहूं के आटे से बनाया है। तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी। ऐसी और भी रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.